राजस्थान में कांग्रेस के इक्यानवे विधायकों के इस्तीफा प्रकरण पर rajasthan high court ने सुनवाई करते हुए राजस्थान विधानसभा अध्यक्ष और सचिव को सोलह जनवरी तक मामले पर निर्णय कर जवाब पेश करने के आदेश दिए हैं। उपनेता प्रतिपक्ष rajendra rathore की जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए चीफ जस्टिस पंकज मिथल और जस्टिस शुभा मेहता की खंडपीठ ने आदेश दिए। हाईकोर्ट ने मामले की अगली सुनवाई सोलह जनवरी को तय की है। इस मामले में पक्षकार बनने के लिए एडवोकेट पूनम चंद्र भंडारी ने प्रार्थना पत्र पर सुनवाई करते हुए अदालत ने कहा कि आपको जरूरत पड़ेगी तब सुन लिया जाएगा। मामले में विधानसभा की ओर से महाधिवक्ता महेंद्र सिंह सिंघवी ने पक्ष रखते हुए जवाब देने के लिए समय मांगा।
सुनवाई के दौरान मैं इन पर्सन खुद अपनी पैरवाई कर रहा था, पर कानून की बारीकियों के बारे में वो भी आपको कुछ बताएंगे। पर मैं ये कह सकता हूं कि आज जो फैसला हुआ है वो राजस्थान के संसदीय इतिहास के अंदर नज़ीर बनेगा और स्पष्ट तौर पर ये बात आ गई। अब इस प्रकार के निर्णय, चाहे दल बदल याचिका पर फैसला हो, चाहे त्यागपत्र पर फैसला हो, माननीय अध्यक्ष उन्हें अनंत समय के लिए लंबित नहीं रख सकते। आज मैंने इस बात पर भी ऑब्जेक्शन किया कि ए जी जो सरकार को रिप्रेजेंट करते हैं वो विधानसभा अध्यक्ष जी को रिप्रेजेंट कैसे कर रहे हैं, इस पर भी संज्ञान लिया गया। और ये जो मिला जुला खेल है विधानसभा और सचिवालय के बीच का, ये भी अपने आप उजागर हो रहा है। और मैं समझता हूं कि तेईस तारीख को बजट सत्र प्रारंभ होगा, उससे पहले कोर्ट ने स्पष्ट निर्देश दिया कि इस पर निर्णय होना तो निर्णय होगा।
देखिए, ये जो आर्टिकल एक सौ नब्बे है उसमें सदस्य द्वारा त्यागपत्र देने का तो प्रावधान है, उसमें वापस लेने का प्रावधान नहीं है। तो लॉ की पोजीशन ये है कि जिस काम को करने की प्रक्रिया दी गई हो केवल वही काम किया जाने योग्य है। जिस काम को करने की प्रक्रिया नहीं दी गई हो उसे वापस, मतलब जिसमें जैसे इस्तीफा लेने का कार्य है तो वह वर्जित माना जाएगा। आप आप जो मेंबर ऑफ असेंबली हैं, they are very responsible respectable people. अगर वो इस्तीफा देते हैं, अगर वो एक रात को निर्णय लेते हैं कि हमारे को हमारी सीट्स को रिप्रेजेंट नहीं करना है और उन्होंने एक निर्णय लेकर सौंप दिया, और अगर अध्यक्ष महोदय के पास ऐसी कोई सूचना नहीं है पहले से कि ऐसे इस्तीफे जबरन लिखाए गए हैं या कूटरचित किए गए हैं, तो उन्हें स्वीकार करने के अलावा उनके पास कोई दूसरा विकल्प नहीं है।